So hello friend, this is Suraj और आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे ए के टी यू में year back kya hota hai. अगर आपका इवन सेमेस्टर या ऑड सेमेस्टर में कोई बैक लग जाता है तो आप नेक्स्ट सेमेस्टर में प्रमोट होंगे या नहीं होंगे, इन सभी टॉपिक्स पे हम बात करेंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पे हम हैं ए के टी यू के ऑर्डिनेंस पे, btech का ये ऑर्डिनेंस है। एलिजिबिलिटी फॉर प्रमोशन, प्रमोशन का क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है एक सेमेस्टर से दूसरे सेमेस्टर में प्रमोट होने के लिए या एक ईयर से दूसरे ईयर में प्रमोट होने के लिए। तो यहाँ पे जो पहला पॉइंट दिया गया है दोस्त, यहाँ पे लिखा गया है कि there shall not be any restriction for promotion from an odd semester to next even semester. यानी कि फर्स्ट ऑड सेमेस्टर से दूसरे इवन सेमेस्टर में जाने के लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है। अगर आपका सारा का सारा पेपर बैक हो जाता है पहले सेमेस्टर में, यानी कि ऑड सेमेस्टर में, तो आप इजीली इवन सेमेस्टर में भी प्रमोट हो जाएंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे पॉइंट में ये कहा गया है कि for promotion from even semester to the next odd semester it means the next academic year. यानी कि आप इवन सेमेस्टर में हैं और नेक्स्ट ईयर के ऑड सेमेस्टर में आप प्रमोट होने के लिए यहाँ पे कुछ क्राइटेरिया है, क्या है इसको हम देखते हैं। Student has secured either of the semester of an academic year is fully cleared और earn the credit greater than or equal to minimum credit of either of semester. यानी कि एक ईयर से दूसरे ईयर में प्रमोट होने के लिए या तो आपको फुल्ली क्लियर्ड होना चाहिए, यानी कि ऑड और इवन सेमेस्टर दोनों क्लियर होना चाहिए, और नहीं तो दोनों सेमेस्टर में मिला करके मिनिमम क्रेडिट आपको होना चाहिए। ये मिनिमम क्रेडिट क्या है इसके बारे में हम लोग चलिए समझते हैं। थोड़ा सा ध्यान दीजिए दोस्त, यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि पहला और दूसरा यानी कि ऑड और इवन को हम लेकर के चलें, तो अगर आपका ऑड सेमेस्टर है यानी कि पहला सेमेस्टर है बीस क्रेडिट का, अगर दूसरा भी सेमेस्टर है बीस क्रेडिट का, तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मिनिमम क्रेडिट आपका बीस क्रेडिट माना जाएगा। दोनों सेमेस्टर को मिला करके अगर आप बीस क्रेडिट लाते हैं तो आप पास माने जाएंगे और आप फर्स्ट ईयर से सेकेंड ईयर में प्रमोट हो जाएंगे। ठीक है, तो दो या तो आप दोनों सेमेस्टर को मिला करके लाइए, नहीं तो अगर मान लीजिए कि फर्स्ट सेमेस्टर में पूरा का पूरा बैक है तो आपको सेकेंड सेमेस्टर पूरा का पूरा क्लियर करना होगा, तभी तो आप बीस क्रेडिट पाएंगे, तब उसके बाद से आप नेक्स्ट ईयर में प्रमोट हो जाएंगे। यहाँ पे चलिए हम मान करके चलते हैं कि पहला सेमेस्टर और दूसरा सेमेस्टर इक्वल क्रेडिट का नहीं है, तब क्या होगा। यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे हम मानते हैं पहला जो सेमेस्टर है वो सेवनटीन पॉइंट फाइव क्रेडिट का है और दूसरा जो सेमेस्टर है वो ट्वेंटी पॉइंट फाइव क्रेडिट का है। इन दोनों सेमेस्टर को मिला करके नेक्स्ट ईयर में जाने के लिए आपको कम से कम सेवनटीन पॉइंट फाइव क्रेडिट लाने होंगे। यहाँ पे minimum credit of either semester कहा गया था, यानी कि दोनों सेमेस्टर में मिनिमम क्रेडिट जिसका है उतना आपको कम से कम लाना है। तो यहाँ पे हम मान करके चलते हैं कि पहले सेमेस्टर में किसी बच्चे ने दस क्रेडिट पाया है और दूसरे के दूसरे सेमेस्टर में आठ क्रेडिट पाया है। दस और आठ मिला करके अट्ठारह क्रेडिट होते हैं और मिनिमम लाना था सेवनटीन पॉइंट फाइव यानी सत्रह दशमलव पाँच लाना था, और किसी बच्चे ने दस और आठ मिला करके अट्ठारह ला दिया है, तो ये प्रमोट हो जाएगा क्योंकि लाना सत्रह पॉइंट फाइव था।
और मान लीजिए कि पहले सेमेस्टर में पूरा का पूरा फेल था, यानी सेवनटीन पॉइंट फाइव जो क्रेडिट है ये इस सेमेस्टर में पूरा का पूरा बैक है, नेक्स्ट सेमेस्टर में सेवनटीन पॉइंट फाइव से एबव मार्क्स लाता है तो ये प्रमोट हो जाएगा। सो I think कि आप समझ पाए हों कि year back कैसे लगता है, कितने क्रेडिट पे year back लगता है, कितना क्रेडिट लाना होता है मिनिमम एक ईयर से दूसरे ईयर में प्रमोट होने के लिए। अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। सो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो दोस्त। वीडियो पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम इस तरीके का इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाएँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। So thanks for watching this video, bye.